स्वागत है आप सभी का दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे section 146 of IPC पर और इस section में दिया गया है कि जब भी कभी criminal force या फिर violence मतलब की आपराधिक ताकत या फिर हिंसा का प्रयोग किया जाएगा unlawful assembly के द्वारा या फिर unlawful assembly के किसी member के द्वारा उसी assembly के common object के लिए तो ऐसे में उस assembly का जो प्रतेग member होगा वो offense of writing के लिए उस assembly को उस assembly के प्रतेग member को guilty माना जाएगा